धन्यवाद, आज में इस यत्यासी पिल पर मुझे बोलने का उसर मिला, मैं धन्यवाद देती हूँ अपने शिर्षने तृत्व को और धन्यवाद देती हूँ प्रधान मंत्री जी को, कि उन्होंने हमारे इस्त्रित्व का, हमारे नारित्व का, हमारे ममत्व का जो सम्मान किया है और देश की आधी आबादी को इस महिला अरक्षन बिल के माध्यम से इस्थान देने का प्रयास किया है, इसलिए देश के प्रधान मंत्री जी को बहुत अभी नंदन है, बहुत नियम पर और जब शुरवात में सदन में इस पर चर्चा हुई तो मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वंदन शब्द पर आपत्ती हुई ये कैसी भारत की परंपरा है अरे भारत माता का तो हम हमेशा वंदन ही करते हैं लेकिन कभी इंडिया का वंदन नहीं हो भारत माता का वंदन होता है और जो लोग भारत माता का वंदन करते हैं वो वंदन शब्द की महत्ता को नहीं समझेंगे हमारे भारत की परंपरा रही है कि हमारे हां अगर हमने कभी पूर्व में भी किसी की अराधना की है तो उसमें हमने नारी को पूजा है और भारत में अर्धनारीश्वर का स्वरूप स्विकार किया जाता है ये बिल क्यों आया ये बिल क्यों नहीं पास हुआ हमारी मन्शा पे शक हो रहा है मैं पूछती हूँ कि भारत की आजादी के इतने लंबे काल खंड के बाद ये प्रशन पहले खड़ा क्यों नहीं हुआ आज का भारत महत्वा कांशी भारत है आज का भारत सहसिक भारत है और इस सहसिक भारत में मुझे लगता है कि समरित काल में हमने एक नई शुरुवात की है चंद्रियान पर कल सदन में चर्चा हो रही थी और जब सदन में चंद्रियान पर चर्चा हो रही थी तो शिव शक्ती शब्द का उप्योग हमारे प्रधान मंत्री जी ने किया और आज एक सुखद सैयोग है कि इस सुखद सैयोग में शीव शक्ति के साथ 15 दिन के बाद वहाँ पर भी सुर्योदय हो रहा है मुझे लगता है कि अमरित काल में ये सुखद संयोग शीव शक्ति का जहां वहाँ पर सुर्योदय हो रहा है भारत में भी ये सुर्योदय इस महिला शक्ति के माध्यम से होगा ऐसा मेरा विश्वास है यहाँ पर भी शियो और शक्ती का ही उप्योग है और मेरा मानना है कि शक्ती के जागरण के बिना कोई काम पूरा नहीं होता इसलिए आज मेरा यह प्रबल विश्वास हुआ है कि शक्ती के जागरण के साथ इस अमरित काल में नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित होगा और इसके साथ ही साथ भारत में एक नया इतिहास लिखा जाएगा। हमारी मन्शा पे सवाल करने वालों से मैं पूछना चाहती हूं और एक घटना याद दिलाना चाहती हूं। देश के प्रधान मंत्री जी तब प्रधान मंत्री होते हूए उनके साथ में जो देश की सबसे मजबूत कमेटी है। उसमें स्वर्गिया श्रीमती सुस्मा श्वराज, श्रीमती निर्मला सीतारमन, मानिनी राजनाजी और अरूंजेटली जी थे। सुश्मा स्वराजी के पास में विदेश मंत्रा ले था। निर्मला सीतारमन जी के पास में रक्षा मंत्रा ले था। और राजणाजी के पास में ग्रिह मंत्रा ले था। उस समय लोग मजाक में कहते थे कि घर और वित पुरुष सम्हाल रहे हैं। पिछली बार यहां पर बहुत से विशे आये कि ये पारित क्यों नहीं हुआ। पिछली बार लोगसभा में आया। हमने नौ साल में क्यों नहीं लाया। आप सभी को ये बात पता है। इस मंशा पर शक इसलिए नहीं किया जाना चाहिए। हर जगां पर राजनीती हो ये जरूरी नहीं है। लेकिन इस पर आप राजनीती कर रहे है। प्रक्रिया है। पूरी प्रक्रिया का पालन होना चाहिए। और उस प्रक्रिया के साथ में जब हम उस बिल को आगे लाएंगे तभी महिलाओं को आरक्षन बिल पर प्रावधान के तहट उन्हें उनका अधिकार बिल पाएगा। पूरव में राजसभा में पारित हुआ। लेकिन राजसभा में पारित होते हुए उन्हें इस्थान नहीं मिल पाया। लोगसभा में पारित नहीं हुआ। हर जगह की राजनीती भारत देश को बहुत पीछे ले जाती है। देश के प्रधान मंत्री जी ने बहुत अच्छी मन्शा के साथ, बहुत साफ मन्शा के साथ, आज के इस उत्सो को मनाने का पूरी देश की आधी आबादी को उसर दिया है। आज आपको जितनी भी गैलरी है, मैं कल से देख रही हूँ, चाहे वो लोकसभा की हो, चाहे वो राज्यसभा की हो, देश की आधी आबादी हमारे को यहाँ पर दिखाई देती है, यह हमको गौरव का अनुभा होता है। मैं इसलिए भी अपने प्रधान मंत्री जी को साधुवा देती हूँ, कि इस गैलरी से वो महिलाएं, सुनने आई हैं, कि हमारे श्रेष्ट जन क्या कहते हैं, हमारे प्रबुद्ध जन क्या कहते हैं। बहुत सारी योजनाओं का विशे नहीं कहते हैं, लेकिन देश के प्रधान मंत्री जी ने एक योजना लागू करी, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ। वो भी तनाव में रहती थी, घर परिवार के लोग भी रहते थे, और बिटिया पैदा हुई, तो उस बिटिया को बड़े से दूद के होदे में डाल दिया जाता था। वो बिटिया उस दूद के बड़े से होदे में अंतिमसा से गिंती थी, इस धर्ती पर आती जरूर थी, लेकिन बिदा कर दी जाती थी। लिंगा नुपात बार बार बदल रहा था। बेटों की संख्या बढ़ती थी, बिटिया की संख्या गिट जाती थी। और जब बिटिया की संख्या गिरेने लगी, लिंगा नुपात असंतुलित होने लगा, तो देश के प्रदान मंत्रीजे ने इसकी शुरुआत करी और उन्होंने कहा कि अगर इसी प्रकार से होता रहा तो हम आने वाले समय पर कहां खड़े होंगे। ये दूर दृष्टी इसके पहले कभी किसी नहीं करी। उन्होंने शुरुवात करी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की। और आज बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के साथ में मैं आपको गर्व के साथ इस बात को बताना चाहती हूँ कि विश्व के आर्थिक मंच की वार्षिक लैंगिंग अंतराल रिपोर्ट 2023 में जो प्रकाशित हुई है। इस बार भारत वैश्विक लैंगिक सुचकांग में आठंकों का सुधार करते हुए 146 देशों में से 127 इस्थान पर पहुँच गया है। उन्होंने शुरुवात करी। बहुत सारी योशनाई हुई। बहुत सारी बाते हुई। हमारी को प्रधान मंतरी आवास योशना से लेके तमाम चीजे हुई। लेकिन कभी-कभी मैं सोचती हूँ, कि हम महिलाएं तो हमेशा से वंचित हैं, उस वंचित, शोशित, पीडित महिलाओं के साथ राजनीती कैसी, अरे हम तो रोज-रोज अपनी योगिता का प्रमाण देते हैं, आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, लेकिन अगर देश के प्रधान मंत्रीजे, आज की नारी को देवी बनाना नहीं चाहते हैं, आज की नारी को दासी बनाना भी नहीं चाहते हैं, आज वो चाहते हैं कि आज हमें एक मानवी के रूप में पहचान मिले हम एक मानवी के रूप में अपना इस्थान बनाए और इसलिए जब हम इसकी शुरुवात करने जा रहे हैं तो आज इस आरक्षन बिल के साथ ही एक नए उत्सौ की शुरुवात होगी देश में महिलाओं को अपना इस्थान मिलेगा और मेरा मानना है कि जब हम अपने इस्थान की बात करते हैं तो इस अमरित काल में भले उसका समय थोड़ा लंबा है लेकिन इस अमरित काल में जो बिलपारित होगा या आने वाले समय में उस व्यक्तित्व को सुशोभित करेगा जो इस सदन में आधी आबादी के तौर पर उपस्थित होगी महिलाओं में बहुत धैरी होता है और इस धैरी के साथ वो आगे बढ़ती है हमारे धैरी की परिक्षा और हमारे धैरी के लगाता कई उस पर कहानिया है जो सत्य है लेकिन ये संघर्ष बहुत लंबा हो गया आरक्षण विधान सभा में और लोक सभा में मिले इसका संघर्ष बहुत लंबा हो चुका है बहुत साफ मनशा के साथ में इस बिल को लाकर जनगर्णा के माध्यम से सवैधानिक प्रदत अधिकारों के तहट यहाँ पे हम इसे लागू करें और मुशे लगता है कि इस उत्सों में पूरे देश के लोग शामिल हो ये मेरे लिए सवभागे का विशे है कि आज इस इतहासिक पल का मुझे साक्षी होने का गौरों मिला है और इसी के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करती हूँ धन्यवाद धन्यवाद